हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। मैं kushal sharma, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल kushal classes। तो देखिए, आज हम अपने ट्वेल्थ क्लास के एलिमेंट बुक में से चैप्टर नंबर नाइन, जो कि इंडेफिनिट इंटीग्रल का चैप्टर है, उसकी ट्वेल्थ एक्सरसाइज का सेकंड क्वेश्चन करने वाले हैं। होपफुली आपको फर्स्ट क्वेश्चन के सभी पार्ट्स अच्छे से समझ आए होंगे। फिर भी अगर कोई डाउट रहा है तो आप कमेंट भी कर सकते हैं या टेलीग्राम ग्रुप में अपने प्रॉब्लम को शेयर कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए सेकंड क्वेश्चन की शुरुआत कर देते हैं। सो, देखिए फर्स्ट क्वेश्चन, मतलब फर्स्ट पार्ट सेकंड क्वेश्चन का, इसमें हम लास्ट क्वेश्चन, जो फर्स्ट क्वेश्चन था उसका लास्ट पार्ट बिल्कुल वैसा ही काम हम करने वाले हैं। ये देखिए, इसमें भी डिनोमिनेटर में हमारे पास तीन टर्म्स थी, है ना, और मतलब तीन ब्रैकेट, और हमने फिर ए बी सी तीन चीज़ों पर काम किया था। बिल्कुल वैसा ही काम हम यहाँ भी करने वाले हैं। तो देखिए, आई मैंने इसी को बोल दिया है। अब हम लेट करेंगे इस डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर का जो ये कॉम्बिनेशन है इसको। तो देखिए x square plus one, so separate करें तो एक x minus two, then x minus three, then x minus four. तो लीनियर है तो ऊपर कांस्टेंट, लीनियर है तो कांस्टेंट, लीनियर है तो कांस्टेंट। क्लियर। सो चलिए एलसीएम ले लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड तो एज इट इज़ रहेगी, उसमें तो कोई चेंजेस नहीं है जब तक राइट हैंड साइड में कुछ ना कुछ हम एडजस्टमेंट कर नहीं देते, राइट। सो एलसीएम ले रहे हैं, एलसीएम इसमें लंबा ही जाने वाला है। So x minus two, x minus three और एक्स माइनस फोर जो है वो एलसीएम के रूप में आ गया। तो ए से कौन मल्टीप्लाई करेगा, x minus three and x minus four के ब्रैकेट, बी से multiply x minus two and x minus four, and C से multiplication x minus two and x minus three, ये दोनों कैंसिल। सो अब हम क्या कर लेते हैं, राइट हैंड साइड में ब्रैकेट ओपन कर रहे हैं। सो ये बन जाएगा x square minus four x और माइनस थ्री एक्स माइनस का seven x and minus three और माइनस फोर को मल्टीप्लाई करें तो प्लस ट्वेल्व हो जाएगा, right. In the same way x square minus four x और minus two x minus six x minus minus plus eight. ये इस तरह से ब्रैकेट्स मल्टीप्लाई करनी आनी चाहिए आपको, वरना आपका बहुत ज़्यादा टाइम यहाँ पर लगने वाला है, ठीक है। सो अब मैं कर लेता हूँ यहाँ से एक्स स्क्वायर वाले टर्म्स अलग, एक्स वाली अलग और कांस्टेंट अलग। तो देखिए जब ब्रैकेट खुलेगी सो ए एक्स के साथ जाएगा, बी भी जाएगा और सी भी जाएगा। ओके, सो उनमें से मैंने एक्स स्क्वायर ले लिया है कॉमन। देन एक्स के साथ करें तो माइनस का सेवन ए, तो देखिए माइनस का सेवन ए एक्स के साथ, फिर minus six b, minus six b and minus five c, so minus five c, इनके साथ एक्स था वो मैंने एक्स कॉमन लिया। कांस्टेंट टर्म में देखिए बारह a, then eight b and then six c, है ना, ये आ गया। अब क्या काम करना होता है, कंपेयरिंग का, right. So comparing both sides. So अब हमारे पास यहाँ पर ए बी सी में एक तीन इक्वेशन बन जाएंगी। तो देखिए एक्स स्क्वायर का coefficient a plus b plus c और लेफ्ट साइड में एक्स के स्क्वायर का कोफिशिएंट वन है, so equation one. Then equation two यहीं कर लेता हूँ, minus seven a minus six b minus का फाइव सी, ये एक्स का कोफिशिएंट है, तो लेफ्ट साइड में एक्स का कोफिशिएंट देखिए कहीं है कहीं नहीं है, दैट मीन्स कि वहाँ पर एक्स का कोफिशिएंट जीरो है, एक्स वाली टर्म ही नहीं है, दैट मीन्स कि वो जीरो है। And constant term twelve a plus eight b plus six c, है ना, और लेफ्ट साइड में कांस्टेंट वन है, नेम it थ्री। तो अब ऐसा करता हूँ कि वही मैं एक बार इक्वेशन वन को, maths तो कोई भी कोफिशिएंट नहीं कर रहा है, तो मैं एक बार इक्वेशन वन को फाइव से मल्टीप्लाई करके सी ख़त्म कर दूंगा, एक बार इक्वेशन वन को सिक्स से मल्टीप्लाई करके फिर से सी ख़त्म कर दूंगा, तो ए और बी में हमारे पास दो इक्वेशंस बन जाएंगी। तो देखिए मल्टीप्लाई इक्वेशन वन बाय फाइव कर रहा हूँ, तो यहाँ से हमारे पास क्या बन जाएगा, देखिए five a plus five b plus five c is equal to five, और इसको मैंने बोल दिया equation four. Again multiply equation one by, इस बार मैं सिक्स से भी कर रहा हूँ, six a plus six b plus six c, हाँ उल्टा लिख दिया पर कोई बात नहीं था, वैसे प्रोडक्ट में ही था, and one into six six, and इसको मैंने फाइव बोल दिया। अब देखिए जो फाइव सी वाला है उसको मैं ये यानी कि इक्वेशन टू से रिलेट करूँगा, तो इक्वेशन फोर और टू को मेरे को क्या करना चाहिए, ऐड या सब्ट्रैक्ट, ऐड करना चाहिए, है ना, क्योंकि इनके जो साइंस हैं वो ऑलरेडी अपोजिट हैं। सो मैं वही काम करने वाला हूँ। So adding Equation two and four. तो देखिए इनकी लेफ्ट हैंड साइड्स आपस में ऐड कर लें, या चलिए वर्टिकल मेथड कर देता हूँ। क्या है two minus seven a minus six b minus five c is equal to zero, और फोर में है five a plus five b plus five c is equal to five. अब क्योंकि ऐड कर रहे हैं ये cancel, minus seven plus five minus का two a minus six b plus five b minus का b and is equal to five. यहाँ से ए और बी में एक इक्वेशन मिल गई, इसको इक्वेशन टू बोल दिया। अब इक्वेशन फाइव में सिक्स सी है, इक्वेशन थ्री में भी सिक्स सी है, लेकिन दोनों के साइन देखिए सेम है। दैट मीन्स सेम होने की सिचुएशन का मतलब क्या है, हमें सब्ट्रैक्ट करना होगा, ठीक है। So subtract equation three from five कर दीजिए या फाइव फ्रॉम थ्री कर दीजिए, डजेंट मैटर। तो फिलहाल मैंने फ्रॉम फाइव किया है तो मैं पहले फाइव लिख रहा हूँ एंड then थ्री को सब्ट्रैक्ट करना है तो मैं थ्री लिख रहा हूँ, देखिए, और क्योंकि सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो साइन चेंज, हमारे पास क्या बच गया, माइनस सिक्स ए, ये तो कट गया था ना, और माइनस का टू बी और इज इक्वल टू फाइव, इसको इक्वेशन सेवन बोल दिया मैंने। क्लियर, ऐसे यहाँ आ गया। अब देखिए इक्वेशन सिक्स और सेवन अब ए और बी में बदल गई। अब वैसे इनका बी जो है वो उसका कोफिशिएंट सेम बनाया जा सकता है, अब उनको ख़त्म करना है या आप सब्सटीट्यूशन कर लीजिए, एक ही बात है। चलिए सब्सटीट्यूशन करके दिखा देता हूँ। सो फ्रॉम सिक्स बी की वैल्यू निकाल रहा हूँ। देखिए मैं माइनस बी को उधर राइट हैंड साइड में लेके जाऊँगा तो प्लस का बी हो जाएगा, है ना, और मेरे को फाइव दूसरी तरफ फिर शिफ्ट करना पड़ेगा, सो वो नेगेटिव का हो जाएगा। तो हमारे पास minus two a minus five किसकी वैल्यू आ जाएगी, बी की। तो अब बी की ये वैल्यू मैं किस में सब्सटीट्यूट कर दूंगा, put b is equal to minus two a minus five in seven. So देखिए सेवन क्या है, माइनस का six a minus two b, b की value minus two a minus five और इज इक्वल टू फाइव है। यहाँ इस बी की जगह मैंने ये कर दिया, बाकी सारा पैटर्न सेम। अब इसको सिंप्लीफाई करें तो माइनस का six a minus minus plus four a minus minus plus ten is equal to five. तो यहाँ से हमारे पास क्या बच रहा है, माइनस टू ए, टेन को उधर शिफ्ट किया तो माइनस टेन हो जाएगा, तो माइनस फाइव बचा। सो माइनस दोनों तरफ कैंसिल, हमारे पास ए की वैल्यू कितनी आ रही है, फाइव बाई टू के इक्वल आ रही है। क्लियर। अब इस फाइव बाई टू वैल्यू को मैं किसी एक में रख दूँ, सिक्स में ही रख देता हूँ। So put a is equal to five by two इन सिक्स। तो देखिए सिक्स बिल्कुल ऊपर है, minus two into a, a की वैल्यू फाइव बाई टू है, फिर minus b is equal to five, तो टू से टू कैंसिल, हमारे पास क्या बचा माइनस फाइव, और लेफ्ट लेफ्ट में वो राइट वाला फाइव भी लेके आए तो माइनस फाइव। सो ये टोटल हमारे पास बी की वैल्यू कितनी आ रही है माइनस टेन। ठीक है, थोड़ा मैं एडजस्टेड वे में इसलिए कर रहा हूँ, थोड़ा स्पेस बच जाएगा और कुछ नहीं है। सो, अब इन ए और बी की वैल्यूज़ को हम किस में रख देते हैं, इक्वेशन वन में रख देते हैं, and b is equal to minus ten in one, क्योंकि equation one simple a plus b plus c में है, देखिए ये रही है ना। सो, देखिए ए की value five by two plus b की वैल्यू कितनी है ten plus c is equal to one है, तो यहाँ से सी की वैल्यू निकालें तो one minus five by two plus ten हो जाएगा। एलसीएम ले लें, सो एलसीएम कितना आ जाएगा two, two minus five plus twenty है ना। सो यहाँ से हमारे पास सी की वैल्यू कितनी आ रही है <clears throat> seventeen, seventeen by two. Clear. अब इन ए बी सी की वैल्यूज़ को हमें फाइनली किस में रखना है, इसमें हमारे स्टार इक्वेशन में, है ना। Therefore from star, from star हमारे पास x minus two, x minus three, x minus four और ऊपर था एक्स स्क्वायर प्लस वन, ये किस में बदल जाएगा ए, ए यानी कि फाइव बाई टू था ना, हाँ, so five by two x minus two plus b, और बी अपना था माइनस टेन, तो माइनस बाहर रख दिया ten x minus three, then c seventeen by two, seventeen by two और एक्स माइनस फोर। सो ये बन गया अपना स्टार। देयरफॉर हमारा आई किस में कन्वर्ट हो गया, आई कन्वर्ट हो गया है हमारा five by two x minus two minus ten upon x minus three plus seventeen upon two x minus four, और इसका हमें करना है integration. तो फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, five by two log of x minus two minus ten log of x minus three plus seventeen by two log of x minus four and finally plus c. ये आ गया हमारा आंसर। क्लियर। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, हाँ यही है, टू एक्स माइनस थ्री और x square minus one and two x plus three. अच्छा two x minus three, two x plus three, okay हो गया याद। देखिए टू एक्स माइनस थ्री और नीचे था अपोजिट साइन और साथ में था एक्स स्क्वायर माइनस वन और टू एक्स प्लस थ्री। तो देखिए x square minus one, one को क्या हम वन का स्क्वायर नहीं ले सकते, यानी कि ये a plus b a minus b वाली कंडीशन में कन्वर्ट की जा सकती है। सो देखिए हमने एक्स स्क्वायर माइनस वन को लिख लिया x minus one x plus one और नीचे टू एक्स प्लस थ्री तो पहले से ही है और ऊपर टू एक्स माइनस थ्री ये बन गया। सो, चलिए फिर से वही काम स्टार्ट करते हैं, अपने काम पर जुट जाते हैं। X minus one x minus sorry plus one and two x plus three और ऊपर टू एक्स माइनस थ्री। सो देखिए हमने x माइनस वन को अलग किया, x प्लस वन को अलग किया and two x plus three को अलग किया। नीचे लीनियर ऊपर constant, linear constant, linear constant, है ना। सो नेक्स्ट फिर से वही same step, two x minus three, वही तीन ब्रैकेट्स, है ना, और इनका एलसीएम लें तो एलसीएम में फिर से हमारे पास वही x minus one, x plus one and two x plus three, और ए के कौन मल्टीपल में आएगा x plus one and two x plus three. B के मल्टीपल में कौन कौन आ जाएगा x minus one and two x plus three, and c के मल्टीपल में कौन आ जाएगा x minus one and x plus one, right. Denominator तो कैंसिल होना है, हमारे पास न्यूमरेटर में क्या बचा टू एक्स माइनस थ्री, और यहाँ पर अब मल्टीप्लाई कर देते हैं फटाफट, two x square plus three x and two x five x plus three. B का कोफिशिएंट बन जाएगा two x square plus three x minus two x plus x और माइनस थ्री, एंड सी का कोफिशिएंट बन जाएगा a square minus b square, है ना। सो एक्स स्क्वायर वाले टर्म तो खैर यहाँ है नहीं, तो राइट हैंड साइड में हम ब्रैकेट खोल रहे हैं। एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट देखिए क्या क्या हो जाएंगे, two a plus two b plus c और एक्स स्क्वायर कॉमन आ गया। एक्स का कोफिशिएंट बन जाएगा फाइव ए प्लस बी और इसमें एक्स का कोफिशिएंट है ही नहीं, है ना, तो x and constant term three a minus three b minus c. अब कंपेयरिंग का काम करें, कंपेयरिंग बोथ साइड्स। सो हमारे पास two a plus two b plus c किसके इक्वल आ गया, जीरो के। इक्वेशन वन, इक्वेशन टू बनाएं, so five a plus b is equal to क्या आ जाएगा, एक्स का कोफिशिएंट देखिए लेफ्ट हैंड साइड में कितना है टू, इसको टू बोल दिया। And third equation three a minus three b minus c is equal to minus three, equation three. अभी देखिए ए और बी में तो पहले से ही एक इक्वेशन बनी हुई है, अगर हम इन दोनों को सोल्व कर लें और सी ख़त्म कर दें तो ए और बी में एक और इक्वेशन बन जाएगी, और सी का कोफिशिएंट जो है वो पहले से ही अपोजिट साइन का है। सो एडिंग वन एंड थ्री, ये वाला क्वेश्चन आसान हो जाएगा। तो ऐड करते हैं। सो चलिए मैं दिखाई देता हूँ, two a two b plus c और three a minus three b minus c is equal to zero is equal to minus three. Add कर रहे हैं, cancel, three and two a five a, two b minus three b minus b is equal to minus three, और ये हो गई हमारी इक्वेशन फोर। ठीक है, अब ये देखिए इक्वेशन टू और इक्वेशन फोर को आपस में ऐड कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि ये यहाँ प्लस बी और यहाँ है माइनस बी, हमारा काम तो आसान होता जा रहा है। So add equation two and equation four. तो ये देखिए five a plus b is equal to two and five a minus b is equal to minus three. So add करेंगे तो अपोजिट साइन वाले cancel, five a five a ten a and two minus three minus one. So a की वैल्यू हमारे पास कितनी आ रही है, माइनस वन बाय टेन के इक्वल आ रही है, राइट। चलिए अब इस ए की वैल्यू को किसी एक में रख लेते हैं, आई थिंक टू में ही रख लेते हैं। So put a is equal to minus one by ten in two, right hand side में टॉप पर देखिए। सो फाइव ए, ए की जगह ए की value plus b is equal to two. So ये बन जाएगा, देखिए फाइव से cancel, minus one by two plus b is equal to two. So minus one by two दूसरी तरफ जाकर क्या करेगा, ऐड करेगा। सो बी में हमने हाफ ऐड किया तो कितना बन गया, टू एंड हाफ, यानी कि फाइव बाई टू बन गया एलसीएम लेके। तो अब इस ए और बी की वैल्यू को किस में रखें, किस में रखें, सी की वैल्यू निकालनी है तो ये वाली आसान लग रही है फर्स्ट ही है ना, तो इसी में रख लेते हैं। So put a is equal to minus one by ten and b is equal to five by two, किसमें, इन वन। सो ये बन जाएगा two into a minus one by ten plus two into b five by two plus c is equal to zero. तो चलिए अब देखिए सी की वैल्यू निकालते हैं। टू से ये कैंसिल, फाइव, टू से ये कैंसिल, तो सी की वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करते हैं, ये जो माइनस का वन बाई फाइव बचा इसको शिफ्ट कर लेते हैं, जो प्लस का फाइव बचा है इसको दूसरी तरफ शिफ्ट कर लेते हैं। तो यहाँ से हमारे पास सी की वैल्यू कितनी आ रही है, minus twenty four by five LCM लेके, है ना। अब इनकी वैल्यूज़ को हम सब्सटीट्यूट कर दें, देयरफॉर फ्रॉम स्टार हमारे पास टू एक्स माइनस थ्री, नीचे क्या था x minus one x plus one and two x plus three, किस में कन्वर्ट हो गया, ए, ए कितना था भाई minus one by ten, so minus one by ten x minus one है ना। फिर प्लस बी, बी की वैल्यू थी five by two x plus one और सी की वैल्यू है minus twenty four by five two x plus three. So therefore I किस में कन्वर्ट हो गया, आई कन्वर्ट हो गया हमारा minus one by ten x minus one plus five by two x plus one minus twenty four by five two x plus three. इसका integration बाकी है, बस फाइनल आंसर आ जाएगा। So minus one by ten, one upon linear का क्या होता है, लॉग ऑफ लीनियर, फिर से five by two log of linear minus twenty four by twenty four बोलकर फाइव लिख दिया था। फिर से linear log of two x plus three, लेकिन एक्स के अलावा कुछ है, दैट मीन्स कि टू एक्स का डेरिवेटिव टू नीचे प्लस सी। नेक्स्ट स्टेप में ये टू और ये ट्वेंटी फोर आपस में कैंसिल करके ट्वेल्व बन जाएगा, यानी कि आंसर आ जाएगा minus twelve by five. Clear, इसको कैंसिल कर देना, अभी स्पेस नहीं था तो मैंने एक स्टेप छोड़ दिया। ओके, सो ये था हमारा सेकंड पार्ट। चलिए नेक्स्ट पार्ट करते हैं। क्या है, <clears throat> काफ़ी टाइम लगता है इन क्वेश्चंस में, लंबे तो हैं ही। चलिए नेक्स्ट एक्स स्क्वायर ऊपर इस बार हमें फैक्टर करने पड़ेंगे, ये मैंने आई बोल दिया, ठीक है। सो नेक्स्ट स्टेप अपना क्या हो जाएगा, नेक्स्ट स्टेप हो जाएगा हमारा इसके फैक्टर्स करना। सो, देखिए एक्स स्क्वायर प्लस वन, नीचे वाले के फैक्टर करिए, देखिए रफ में करके आप कर सकते हैं बड़े आराम से, ठीक है। सो एक्स कॉमन लिया तो एक्स माइनस थ्री, वैसे एक्स माइनस थ्री और एक्स प्लस माइनस टू आ जाएगा, माइनस टू कॉमन ले तो एक्स माइनस थ्री, तो एक्स माइनस थ्री और देखिए एक्स माइनस टू, हमारे पास दो फैक्टर आ गए, x minus three and x minus two. अगर डिनोमिनेटर में दो ही फैक्टर हैं तो आपका काम जो है वो थोड़ा सा आसान हो जाता है। इसको हमें रफ में कर देना है, कोई ज़रूरत नहीं है। ये स्टेप दिखाना चाहो तो दिखा सकते हो, मतलब आप खाली बैठे हो तो आप सो कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। सो देखिए एक्स स्क्वायर प्लस वन, वैसे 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 मैंने एक चीज़ ध्यान नहीं दी, देखिए न्यूमरेटर जो है उसकी डिग्री डिनोमिनेटर के इक्वल है, शिट, जल्दबाजी में डिनोमिनेटर पे ध्यान दे लिया सिर्फ, लेकिन अब लिखने लगा जब ध्यान दिया कि न्यूमरेटर डिनोमिनेटर की डिग्री तो सेम है। ऐसे सिचुएशन में तो हम क्या करते हैं, लॉन्ग डिवाइड का काम करते हैं, या लॉन्ग डिवाइड के बेटर क्या तरीका बताया हुआ है, लॉन्ग डिवाइड के बेटर ये बताया हुआ है कि एज इट इज़ नीचे जैसा, नीचे x square minus five x plus c है, तो एक्स स्क्वेयर तो पहले से ही है हमारे पास, क्या किया माइनस फाइव एक्स और प्लस फाइव एक्स, मतलब ऐड और सब्ट्रैक्ट कर दिया। फिर प्लस का छः भी चाहिए तो छः भी ऐड किया और छः भी सब्ट्रैक्ट भी कर दिया, लेकिन एक प्लस का वन तो पहले से ही था तो प्लस वन वो एज इट इज़ और डी एक्स। अब इससे ये हुआ कि हमने x square minus five x plus six के नीचे हमारे टर्म को अलग कर दिया और क्या क्या बच गया, ये वाला पोर्शन बच गया। तो फाइव एक्स माइनस फाइव के नीचे हमारे डिनोमिनेटर को मैंने अलग कर दिया, राइट, डी एक्स। आप चाहें तो इनमें से पांच कॉमन लेके फिर आगे का काम कर सकते हैं। अभी देखिए ये तो कट के क्या हो जाएगा वन, और वन का integration हम बड़े आराम से कर सकते हैं, एक्स हो जाना है, है ना। तो चलिए ले ही लेते हैं, तो या छोड़ो बाद में ही कर लेंगे। तो देखिए अब हम उस दूसरे इंटीग्रल को लेकर चलते हैं, या हमें नीचे के फैक्टर तो दिखाने ही है यार। देखो वन का integration X, यहाँ हम फाइव एक्स माइनस फाइव रहने देते हैं, नीचे के फैक्टर्स क्या बने थे, x minus three and x minus two, clear. So अब हम उनको लेकर चलते हैं। देखिए फाइव एक्स माइनस फाइव, नीचे x minus three and x minus two है, तो ये नीचे एक्स माइनस थ्री और एक्स माइनस टू तो लीनियर है तो ऊपर कांस्टेंट, लीनियर है तो कांस्टेंट, है ना। सो, इसको हमने स्टार भी बोल देना है। एलसीएम ले लें, five x minus five, x minus three, x minus two. LCM क्या आ गया, वही x minus three and x minus two. तो ए के साथ मल्टीप्लाई में आ जाएगा एक्स माइनस टू और बी के साथ मल्टीप्लाई में आ जाएगा एक्स माइनस थ्री, दोनों के डिनोमिनेटर कैंसिल। सो हम चलिए ब्रैकेट खोले देता हूँ, या डायरेक्टली कंपेयरिंग का काम स्टार्ट कर सकते थे वैसे आप। तो ये क्या हो जाएगा, a x minus two a plus b x minus three b, ठीक है। Comparing both sides, so x का कोफिशिएंट देखिए ए प्लस बी है और लेफ्ट हैंड साइड में फाइव है, equation one, and constant term है minus two a minus three b और लेफ्ट साइड में माइनस फाइव है, इक्वेशन टू। इक्वेशन वन में ऐसा करता हूँ, दो से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, मल्टीप्लाई या ऐसा करते हैं छोड़ो मल्टीप्लिकेशन, यहाँ से मैं बी की वैल्यू निकाल लेता हूँ या ए की निकाल लेते, एक ही बात है।
इसको ती बोल देते हैं। सो अब कर देते हैं put b is equal to five minus a in two. So देखिए minus two a as it is, minus three, b की जगह बी की वैल्यू रख रहा हूँ दो में, और इज इक्वल टू उसमें क्या है माइनस पाँच। ब्रैकेट खोलें तो minus two a minus fifteen minus minus plus three a है ना, और माइनस फाइव है। So minus two a and plus का थ्री ए, ए माइनस का पंद्रह उधर जाके क्या करेगा, प्लस का पंद्रह होगा और माइनस पाँच पहले से ही है, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई, दस के इक्वल आ गई। क्लियर? ठीक है, सही तो कर रहे होंगे, पता नहीं, चल ही रहा है मेरे ख्याल से, सही चल रहा है। सो, अब बी की वैल्यू निकाल लेते हैं। So put a is equal to ten in one, अब वन में रख देते हैं, तो ए की जगह टेन रखा, फिर plus b is equal to five है, सो बी की वैल्यू देखिए कितनी आ रही है, माइनस फाइव आ गई, राइट। चलिए ए और बी की अब किस में रखें, स्टार में। सो फ्रॉम स्टार हमारे पास क्या सिचुएशन बन रही है, फाइव एक्स माइनस टू, नीचे है x minus three, x minus two, और ए की जगह देखिए ए की value ten by x minus three, b की जगह बी की value minus five by x minus two. मैंने एक्स माइनस थ्री पहले ही लिखा था ना, हाँ पहले ही लिखा था, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। देयरफॉर हमारा जो आई है वो आई किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये बदल जाएगा ten by x minus three minus five by x minus two and d x. So final answer आ जाएगा log of x minus three minus five log of x minus two plus c. Clear? तो ये था हमारा थर्ड पार्ट। चलिए फोर्थ करते हैं। क्या है fourth, x cube minus x minus two. Okay, x cube minus x minus two. फिर से देखिए न्यूमरेटर की डिग्री जो है वो बड़ी है डिनोमिनेटर की डिग्री से, और नीचे है वन माइनस एक्स स्क्वेयर, इसको बाद में देखते हैं, इसको minus x square plus one ही लिख लेते हैं, ठीक है। अब हमें इसको लॉन्ग डिवाइड करके पता करना है। तो ये देखिए अपना डिविडेंट है, ये डिवाइज़र है, तो डिविडेंट डिवाइडेड बाय डिवाइज़र को हम कैसे लिख सकते हैं, quotient plus remainder divided by divisor, ठीक है, ऐसा लिखा जा सकता है। तो इसको लॉन्ग डिवाइड कर लेते हैं। देखिए रफ वर्क कर रहा हूँ मैं, तो यहाँ है x cube minus x minus two. तो देखिए पहले किससे मल्टीप्लाई करें, मतलब एक्स क्यूब को माइनस एक्स स्क्वायर से किया तो माइनस एक्स, तो ये आ गया एक्स क्यूब, और वन से किया तो यहाँ हमारा आ रहा है minus x, sign change cancel, यहाँ बच गया, अच्छा ये भी कैंसिल हो गया, माइनस टू ही आ गया। That means कि हम इसको कैसा लिख सकते हैं, माइनस एक्स यानी कि क्वोशंट, फिर प्लस रिमाइंडर, रिमाइंडर क्या है टू डिवाइडेड बाय डिवाइज़र, और डिवाइज़र कैसा है एक्स स्क्वायर माइनस वन, जिसको वन माइनस एक्स स्क्वायर लिख सक, सकते हैं। क्लियर। तो देखिए लॉन्ग डिवीजन से मैंने ये मैटर इसमें चेंज कर लिया है। ओके, तो चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। <clears throat> अब इसके फैक्टर कर लें डिनोमिनेटर के। माइनस एक्स का तो integration हम फटाफट कर सकते हैं, ऐसा करते हैं इस माइनस एक्स का integration कर देते हैं। तो एक्स का integration क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू, और माइनस के बाद यहाँ हमारे पास क्या बच गया टू अपॉन ये वैल्यू, और इसको हम क्या लिख सकते हैं one minus x and one plus x, right. अब हम सिर्फ इस पोर्शन को लेकर चलते हैं और आंसर निकाल देते हैं। तो एक सेकेंड, ऊपर वाले क्वेश्चन में ये x तो लिखना रह ही गया है ना, वो भी तो था, मेन आई तो वही था। सो आई हमारा जो बनेगा वो इसके साथ बनेगा x प्लस इसका को integration बाकी था x प्लस, है ना। क्लियर। तो इस चीज़ को ठीक कर लेना कि अब करने लग गए जब ये ध्यान में आया भाई ये हिस्सा तो रह ही गया था ऊपर वाले में। चलिए नेक्स्ट, और क्योंकि एक बार integration हो चुका है तो इधर कर लेते हैं। अब हम लेट करते हैं इसको, let two upon one minus x and one plus x को लेकर चलें तो one minus x and one plus x ये कर दिए सेपरेट, लीनियर है तो ऊपर constant and constant. So LCM ले लेते हैं, two one minus x and one plus x, LCM क्या आ गया one minus x and one plus x, ये बन जाएगा a one plus x and b one minus x, ये तो कैंसिल हो गया। So two is equal to a plus a x plus b minus b x, right. अब कंपेयरिंग का काम करते हैं, कंपेयरिंग बोथ साइड्स। सो किसके इक्वल आ जाएगा ए माइनस बी, एक्स का कोफिशिएंट लेफ्ट साइड में तो कुछ नहीं है तो ज़ीरो। वैसे हम यहाँ से एक काम ये कर सकते हैं कि बी को मैंने शिफ्ट कर दिया तो a is equal to b बन गया, ये इक्वेशन वन आ गई। एंड कांस्टेंट टर्म को कंपेयर करें तो ए प्लस बी किसके इक्वल आ रहा है, टू के, ये इक्वेशन टू है। तो अब ऐसा कर देते हैं, put a is equal to b in two, so a की जगह भी बी रखा और बी बी है two, b plus b two b is equal to two, so two से टू कैंसिल किया तो बी की वैल्यू कितनी आ रही है, वन के इक्वल आ रही है, है ना। चलिए अब उससे नेक्स्ट वाले पे काम करें तो ये हमारे पास बी की वैल्यू, अरे फ्रॉम वन से ए बी तो टू ही वन ही आ गया, फ्रॉम वन ए किसके इक्वल आ जाएगा, बी के, यानी कि बी तो वन है तो ए बी अपना क्या आ गया, वन ही आ गया। देयरफॉर फ्रॉम स्टार, नाम दिया था ध्यान नहीं है, इसको बोल देते हैं स्टार, हमारा two upon one minus x and one plus x किस में कन्वर्ट हो जाएगा, one upon one minus x और one upon one plus x, क्योंकि हमारा ए और बी दोनों तो सेम है। देयरफॉर हमारा जो आई है वो आई किस में कन्वर्ट हो जाएगा, minus x square by two, plus था माइनस था, माइनस है ना, minus integration one by one minus x plus one by one plus x and integration कर दें अब इसका, minus x square by two तो एज इट इज़, माइनस इसका क्या हो जाएगा, log of one minus x, लेकिन डिनोमिनेटर में माइनस एक्स का डेरिवेटिव माइनस वन है ना, फिर से ये माइनस इसके साथ लगेगा माइनस, और वन अपॉन लीनियर का क्या हो जाएगा, लॉग ऑफ लीनियर, यानी कि one plus x and plus c. ये माइनस और ये माइनस आपस में क्या हो जाएंगे, plus, so minus x square by two plus log of one minus x minus log of one plus x and plus c. तो ये आप इतना भी छोड़ सकते हो, या log a minus log b वाली प्रॉपर्टी जो कि log a अपॉन b होता है वैसे भी लिख सकते हो, तो दोनों ही आंसर सही माने जाएंगे। क्लियर? चलिए फिफ्थ पार्ट करते हैं। क्या है fifth, x square plus eight x plus four, x square plus eight x plus four और नीचे कुछ एक्स क्यूब नज़र आ रहा था, माइनस फोर एक्स। ओके, इसके फैक्टर करने पड़ेंगे। तो देखिए डिनोमिनेटर के फैक्टर करें, सो एक एक्स कॉमन ले सकते हैं, क्या बन जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस फोर, और क्या फोर को टू का स्क्वायर लिख सकते हैं, बिल्कुल। तो यहाँ से a square minus b square की प्रॉपर्टी से ये ए माइनस बी और ए प्लस बी नहीं बन जाएगा, है ना।
और क्योंकि न्यूमरेटर की डिग्री तो छोटी है तो हम अपना ये काम कर सकते हैं। तो एक x, एक x माइनस टू और एक x प्लस टू बन गया। ऊपर x square plus eight x plus four चल ही रहा है। अब क्योंकि नीचे हमारे पास तीन फैक्टर हो गए तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, तीन ए बी सी मानने पड़ेंगे। ये आ गया ऊपर सेम। सो देखिए upon x, upon x minus two, upon x plus two, so a plus and c, ठीक है। सो एलसीएम ले लेते हैं, left hand side as it is रहेगी, राइट हैंड साइड में हमें एलसीएम लेना है। सो देखिए x आ गया, x माइनस टू आ गया, x प्लस टू आ गया। तो यहाँ a से मल्टीप्लाई करेगा ये दोनों, जो कि एक्चुअल में क्या बन जाएंगे, a square minus b square, और b के मल्टीपल में कौन आएंगे, ये दोनों, तो ये बन जाएंगे देखिए x square plus two x, और c के मल्टीपल में कौन आएंगे, ये दोनों, यानी कि x square minus two x, right. Denominator दोनों के कैंसिल हो गए। सो ये बच गया x square plus eight x plus four, और राइट हैंड साइड में एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट कंपेयर करें तो a plus b plus c आ रहा है, एक्स स्क्वायर दोनों में कॉमन, और कौन एक्स कोफिशिएंट वाले कंपेयर करें तो देखिए इसमें तो एक्स की टर्म है नहीं, यहाँ से एक्स की टर्म लें तो किसके इक्वल आ रहा है, टू बी, और यहाँ से देखें तो माइनस का टू सी, और एक्स कॉमन ले लिया। कांस्टेंट टर्म देखें तो माइनस का फोर ए, बी में है नहीं और सी में भी नहीं है। बड़ा अच्छी बात है, यहाँ से हमारे पास डायरेक्टली ए की वैल्यू आ जाएगी। सो अब क्या करना है, कंपेयरिंग का काम। So comparing both sides, so देखिए a plus b plus c किसके इक्वल आ गया, वन के, equation one, and two b minus two c किसके इक्वल आ रहा है, एट के। तो ऐसा करें इनमें से टू सभी से डिवाइड हो, मतलब दो से डिवाइड हो रहा है, सारे दो सबको कैंसिल कर सकता है, तो ये बन जाएगा b minus c is equal to four. इसको इक्वेशन टू बोल देते हैं। इक्वेशन अगर छोटी होती है ना तो छोटी बना लेनी चाहिए। और देखिए कांस्टेंट टर्म माइनस का फोर ए कंपेयर करें तो फोर के इक्वल आ रहा है, तो माइनस फोर इधर डिवाइड करेगा तो ए की वैल्यू कितनी आ रही है, माइनस वन। ए तो बड़ी आराम से आ गया। अब ऐसा करते हैं क्योंकि ये इक्वेशन बी और सी में है तो ये ए की वैल्यू इसमें रख देता हूँ ताकि ये वाली एक्सप्रेशन भी बी और सी में बदल जाए और उनको हम बड़े आराम से सोल्व कर पाएँ, है ना। सो वही करते हैं। तो put a is equal to minus one in one. So देखिए ए की जगह माइनस वन रखा, फिर plus b plus c is equal to one है। सो बी प्लस सी किसके इक्वल आ गया, माइनस वन इधर आके प्लस करेगा यानी कि टू के इक्वल आ गया। नेम इट फोर बोल देते हैं।
वैसे और फोर थ्री तो है ही नहीं, थ्री बोल दिया। तो अब equation two b minus c है, equation three b plus c है, तो इन दोनों को ऐड कर लेते हैं, सी कैंसिल हो जाएगा, है ना। ऐड टू एंड थ्री क्या हो जाएगा, देखिए b minus c is equal to four and b plus c is equal to two. Clear? तो सी से c cancel, b plus b two b, four and two six. So यहाँ से बी की क्या वैल्यू आ रही है, थ्री आ रही है। अब इस बी की वैल्यू को हम टू में ही रख देते हैं। So put b is equal to three in two. So देखिए b minus c is equal to four. So मैं क्या करता हूँ कि सी उधर शिफ्ट कर लेता हूँ। सॉरी फॉर बैकग्राउंड नॉइस, ये गलत टाइम पे हमेशा हम ऐसा करता है, ठीक है। तो ये देखिए सी की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई है, माइनस टू आ गई है, है ना। मैंने बीच में वीडियो पॉज कर दी थी, वरना वो अभी लगभग एक मिनट हो गई थी उसको <coughs> भोगते हुए। तो चलिए ए बी सी की वैल्यू हम निकाल चुके हैं, तो इनको हम सब्सटीट्यूट कर देते हैं हमारे स्टार फंक्शन में। स्टार फंक्शन को मैंने नाम नहीं दिया था, यहाँ दे देता हूँ मैं। So x square plus eight x plus four from star x square plus eight x plus four upon में क्या था, x, x minus two and x plus two. मैंने माइनस ही पहले लिखा था, होपफुली चेक कर लेता हूँ, गलती नहीं होनी चाहिए, है ना। सो, अब ए किसके इक्वल है, माइनस वन के अपॉन में एक्स था, फिर x minus two and then x minus plus two था, और बी की वैल्यू है प्लस थ्री, सी की वैल्यू है minus two. So therefore our I किस में कन्वर्ट हो जाएगा, और तो कुछ था नहीं उसमें। So minus one by x plus three by x minus two and minus two by x plus two, ठीक है, एंड डी एक्स। सो अब इसका integration कर देते हैं, minus as it is, log one upon linear log, फिर से three one upon linear log x minus two, फिर से minus two same one upon linear log x plus two and finally c. ये आ गया हमारा आंसर। क्लियर? लास्ट में जो integration है, integration तो बिल्कुल आसान है। मेन पंगे तो किसके हैं, <laughs> मेन प्रॉब्लम तो इन्हीं की है, वो एबीसी निकालना है ना, सबसे बेकार काम है। चलिए नेक्स्ट, अरे सब्सटीट्यूशन है, देखिए एक्स स्क्वायर नीचे है one plus x cube and two plus x cube, तो देखते हैं, देखिए करना क्या है, कुछ ना कुछ इसमें भी एडजस्टमेंट करते हैं। चलिए one plus x cube and two plus x cube, okay. Sixth last part, I one plus x cube and टू प्लस एक्स क्यूब और ऊपर था एक्स स्क्वेयर। एक्चुअल में नीचे आप नोटिस करोगे एक्स क्यूब का डेरिवेटिव है एक्स स्क्वेयर, थ्री तो हम एडजस्ट कर ही देते हैं, है ना, उसका तो हम बुरा ही नहीं मानते। तो यहाँ पर हम एक्चुअल में क्या करने वाले हैं, टेम्पररी इसको लेकर चलेंगे और उसमें हम टेम्पररी इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे, यानी कि हम अपना पार्शियल फ्रैक्शन का जो काम है ना वो आसान बनाना चाहते हैं। वरना देखिए नीचे क्यूबिक अगर हम लेंगे समथिंग अपॉन क्यूबिक, तो मैंने क्या बताया कि उसे एक छोटी डिग्री हमें ऊपर लेनी पड़ेगी, यानी कि a x square plus b x plus c, तो तीन तीन तो यहीं आ गए, फिर तीन इसके नाम के आएंगे डी ई एफ, तो वो छः कांस्टेंट जो हैं वो फाइंड आउट करने में ही हमारा सारा पेपर तो ख़त्म हो जाएगा, है ना। हो सकता है उम्र ही निकल जाए, हमें पता ही नहीं चलेगा कहाँ गलती कर रहे हैं, ठीक है। सो हम क्या करने वाले हैं, put x cube is equal to t, okay. So उससे क्या होगा देखते हैं एक बार, कुछ एडजस्टमेंट हो जाती है इससे तो। सो, इसका डेरिवेटिव क्या जाएगा, three x square d x d t, लेकिन हमें तो सिर्फ एक्स स्क्वेयर डी एक्स चाहिए, सो ये बन जाएगा one by three d t. तो ये जो आई है वो आई हमारा किस में कन्वर्ट हो जाएगा, एक्स स्क्वेयर डी एक्स की जगह one by three d t में आ गया, और एक्स क्यूब को टी माना है और यहाँ पर भी टी माना है, ऊपर तो वन बचा। अब हम इसको लेकर चलेंगे, देखिए अब अपॉन में लीनियर है और हमें सिर्फ दो ही कांस्टेंट पर काम करना पड़ेगा, कितना आसान काम हो गया है ना। तो ये फ़ायदा हुआ, टू प्लस टी ऊपर ए एंड बी, अब सिर्फ दो ही चीज़ें निकालनी पड़ेंगी, हो गया ना आसान। तो इसलिए थोड़ा सा रुक कर कुछ सेकंड रुको, क्वेश्चन को देखो, समझो, कुछ एडजस्टमेंट तो नहीं की जा सकती है, अगर की जा सकती है तो बिल्कुल करो ताकि हमारा काम जो है वो आसान हो जाए। सो ये बन जाएगा two a plus two t, और बी से मल्टीप्लाई करें तो बी प्लस बी टी, है ना, सॉरी टू टी नहीं ए टी। सो डिनोमिनेटर तो कैंसिल, यहाँ ए टी वाले कंपेयर करें तो ए प्लस बी टी आ गया, कांस्टेंट वाले कंपेयर करें तो टू ए प्लस बी। अब कंपेयरिंग बोथ साइड, तो जैसा कि हम एक्स पे करते थे बिल्कुल वैसे ही हमें टी के अकॉर्डिंग करना है, ठीक है। टी का कोफिशिएंट राइट हैंड में ए प्लस बी है, लेफ्ट में कुछ नहीं है, यानी कि जीरो। तो यहाँ से मैं ए की वैल्यू निकाल लूँ माइनस बी, है ना, इसको वन बोल देते हैं। एंड Constant term two a plus b और लेफ्ट में वन है, इसको टू बोल दिया। सो अब ऐसा करते हैं, फ्रॉम वन से ए की माइनस बी वैल्यू इसमें टू में रख देते हैं। So two into minus b plus b is equal to one. So ये बन जाएगा minus two b plus b is equal to one. So minus b is equal to one. So b की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस वन। अब बी की वैल्यू माइनस वन है, so put b is equal to minus one in one रख दें। देयरफॉर हमारा ए किसके इक्वल आ जाएगा, माइनस बी, बी की वैल्यू माइनस वन, यानी कि ए किसके इक्वल आ गया, वन के इक्वल आ गया। ठीक है, तो अपना जो स्टार फॉर्मेशन है अब उसको लेकर चलते हैं। ओके ठीक है, फ्रॉम स्टार क्या है, one upon one plus t and two plus t किसके इक्वल आ जाएगा, a upon one plus t and b, b की वैल्यू माइनस वन है and two plus t. Therefore I, I किसके इक्वल हो जाएगा, वन बाई थ्री भी था शायद में, हाँ ये रहा ना वन बाई थ्री। सो हमारा आई कन्वर्ट हो जाएगा, ये देखिए one upon one plus t and minus one upon two plus t and d t. Clear. So इनका integration हो जाएगा log of one plus linear minus log of, sorry one plus linear क्या बोल गया, log of linear and again log of linear. Clear, plus c. अब टी की जगह टी की वैल्यू रख लीजिए। हाँ देखिए आप एक बार मैंने पीछे वाले क्वेश्चन में तो छोड़ दिया था, यहाँ आप इसको ऐसे लिख सकते हैं one plus t upon two plus t. ठीक है, क्योंकि log a minus log b क्या हो जाता है, log a अपॉन बी के इक्वल हो जाता है। क्लियर। अब टी की जगह टी की वैल्यू रख दीजिए, तो आप ऐसे ही लेके चलते तो भी ठीक था, ऐसे कर दिया तो भी ठीक है, तो उससे घबराने की जरूरत नहीं है। टी की जगह हमने एक्स क्यूब रख देना है वापस से, क्योंकि हमने एक्स क्यूब को ही तो टी माना था, है ना। तो ये आ गया हमारा फाइनल आंसर। सो, इसी के साथ हमारा सेकंड क्वेश्चन हो जाता है कंप्लीट। होपफुली आपको ये सेकंड क्वेश्चन के छः के छः पार्ट्स अच्छे से समझ आए होंगे। कंटेंट अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी कुछ ना कुछ बेनिफिट हो। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आगे के क्वेश्चंस के साथ।